दोस्तों ओप्पो जल्दी ही लॉन्च करने वाला है अपनी OPPO Reno 8 series के स्मार्टफोन्स को इंडिया में। इस स्मार्टफोन सीरीज में दो स्मार्टफोन्स होंगे, OPPO Reno 8 and Oppo Reno 8 Pro smartphone. दोनों स्मार्टफोन्स काफी जल्दी लॉन्च होने वाले हैं। फ्लिपकार्ट पर ऑफिशियली पेज भी लाइव हो चुका है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं OPPO Reno 8 स्मार्टफोन के बारे में। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इस स्मार्टफोन के लीक प्राइस के बारे में, इस स्मार्टफोन के Specifications के बारे में एंड इस स्मार्टफोन की इंडियन लॉन्च डेट के बारे में। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो में बने रहेगा एंड तक। चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन दबा देना ताकि मेरी वीडियो के साथ नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे जैसे मैं वीडियो अपलोड करता हूं। बात करें इस स्मार्टफोन के डिजाइन की तो दोस्तों कुछ ऐसा देखने वाला है OPPO Reno 8 स्मार्टफोन। यहाँ पे आपको बैक साइड में टॉप लेफ्ट में कैमरा मॉड्यूल देखने के लिए मिलेगा, जिसमें कि आपको तीन कैमरा की हाउसिंग देखने के लिए मिलेगी। एलईडी फ्लैश यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगी। नीचे यहाँ पे आपको ओप्पो की ब्रांडिंग देखने के लिए मिलेगी। फ्लैट एजेस आपको इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेंगी। फ्रंट साइड में लेफ्ट पंच होल के साथ में डिस्प्ले देखने के लिए मिलेगा। पतले पतले से बेल्स होंगे एंड हल्की सी चिन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगी। तो ओवरऑल जो इस स्मार्टफोन का डिजाइन है काफी अच्छा होने वाला है। मेरे को डिजाइन काफी ज्यादा पसंद आया। आप लोगों को डिजाइन कैसा लगा आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। एंड ये स्मार्टफोन 7.7 mm थिक होगा एंड 179 ग्राम इस स्मार्टफोन का वेट होगा, तो काफी पतला होने वाला है एंड काफी हल्का स्मार्टफोन होने वाला है। तो आपको एक पतला एंड हल्का स्मार्टफोन देखने के लिए मिलेगा। फ्लॉन्ट वगैरह आप इजी से कर पाएंगे इस स्मार्टफोन के साथ में। बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले की तो यहाँ आपको 6.43 इंचेस की फुल एच डी प्लस वाली एमोलेड डिस्प्ले देखने के लिए मिलेगी। 90 हर्ट्ज का यहाँ पे आपको रिफ्रेश रेट देखने के लिए मिलेगा। 800 निट्स की पीक ब्राइटनेस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगी। ट्वेंटी टू नाइन का एस्पेक्ट रेशियो होगा। 409 पीपीआई की पिक्सल डेंसिटी होगी एंड कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोडक्शन आपको इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेगा। तो ओवरऑल जो इस स्मार्टफोन का डिस्प्ले होने वाला है काफी अच्छा होने वाला है। एमोलेड का पैनल है, हाई रिफ्रेश रेट के साथ में भी आएगा, गोरिल्ला ग्लास प्रोडक्शन के साथ में भी आएगा। तो डिस्प्ले के मामले में आपको इस स्मार्टफोन में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। बात करें कैमरास की तो दोस्तों यहाँ पे आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने के लिए मिलेगा, जिसमें कि 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा होगा, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस होगा एंड 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर आपको इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेगा। एंड यहाँ पे आपको मैरीसिलिकन एक्स चिप भी देखने के लिए मिलेगी इंप्रूव्ड परफॉर्मेंस के लिए कैमरास के लिए। तो यहाँ पे आपको जो फोटोज हैं वो काफी अच्छी देखने के लिए मिलेंगी इस स्मार्टफोन के साथ में। बात करें सेल्फीज की तो यहाँ पे आपको 32 मेगापिक्सल का लेफ्ट पंच होल वाला सेल्फी कैमरा देखने के लिए मिलेगा। तो सेल्फी कैमरा भी काफी अच्छा होने वाला है। ओवरऑल इस स्मार्टफोन के कैमरास काफी तगड़े होने वाले हैं। ओप्पो जनरली अपने स्मार्टफोन के कैमरास के लिए जाना जाता है एंड इस स्मार्टफोन के कैमरास भी काफी अच्छे आपको देखने के लिए मिलने वाले हैं। बात करें परफॉर्मेंस की तो यहाँ पर आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 1300 प्रोसेसर देखने के लिए मिलेगा, जो कि एक फाइव जी चिपसेट है, सिक्स एन एम आर्किटेक्चर पे बना हुआ है। जीबी भी यहाँ पे आपको काफी अच्छा देखने के लिए मिलता है। तो गेमिंग परफॉर्मेंस काफी अच्छी निकाल कर देगा, डे टू डे यूज में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, पावर एफिशिएंट होगा। ओवरऑल जो परफॉर्मेंस होने वाली है वो काफी तगड़ी आपको इस स्मार्टफोन में मिलने वाली है। बात करें रैम एंड स्टोरेज की तो यहाँ पे आपको eight G B slash twelve G B L P D D R five RAM देखने के लिए मिलेगी and one twenty eight G B slash two fifty six G B U F S three point one storage आपको इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेगा। तो रैम एंड स्टोरेज के मामले में भी आपको इस स्मार्टफोन में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। बात करें बैटरी की तो यहाँ पे आपको forty five hundred M H की बैटरी देखने के लिए मिलेगी, जो कि काफी अच्छा साइज होने वाला है बैटरी का। एंड यहाँ पे आपको 80 वॉट की सुपर वूक चार्जिंग इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेगी, जो कि आपके स्मार्टफोन को वन टू फोर्टी फाइव In just ten minutes charge कर देगी and one to one hundred percent करने में सिर्फ 28 मिनट्स का टाइम लेगी। तो चार्जिंग स्पीड काफ़ी फास्ट होने वाली है, बैटरी साइज काफ़ी अच्छा होने वाला है। तो बैटरी एंड चार्जिंग के मामले में आपको इस स्मार्टफोन में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। बात करें ऑपरेटिंग सिस्टम की तो यहाँ पर आपको कलर OS 12.1 देखने के लिए मिलेगा, जो कि एंड्रॉइड 12 पर बेस्ड होगा। जी हाँ दोस्तों, आपको इस स्मार्टफोन में Android 12 out of the box देखने के लिए मिलेगा। बात करें कनेक्टिविटी की तो यहाँ पर आपको 5G का सपोर्ट देखने के लिए मिलेगा, डुअल 4G वोल्ट होगा, वाईफाई 6 होगा, ब्लूटूथ 5.2 होगा, जीपीएस का सपोर्ट होगा एंड दोस्तों एनएफसी का सपोर्ट भी आपको इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेगा। तो ओवरऑल कनेक्टिविटी के मामले में आपको इस स्मार्टफोन में सारे ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे। बात करें सिक्योरिटी की तो यहाँ पर आपको फेस अनलॉक के साथ में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने के लिए मिलेगा। बात करें पोर्ट्स एंड बटन्स की तो यहाँ पर आपको USB type C charging port देखने के लिए मिलेगा, पावर ऑन बटन होगा, वॉल्यूम रॉकर बटन होगा। बात करें इस स्मार्टफोन के कलर वेरिएंट्स की तो दोस्तों स्मार्टफोन दो कलर वेरिएंट्स में इंडिया में लॉन्च होगा, shimmer gold and shimmer black colour में। बात करें इस स्मार्टफोन के इंडियन प्राइस की तो दोस्तों लीक्स की माने तो स्मार्टफोन आपको इंडिया में अराउंड थर्टी टू थर्टी थ्री के यानी कि तीस से तैंतीस हज़ार रुपये के प्राइस में इंडिया में देखने के लिए मिल सकता है। एंड दोस्तों अगर स्मार्टफोन इस प्राइस पॉइंट पे लॉन्च होता है तो काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन होने वाला है, काफ़ी अच्छे Specifications के साथ में आने वाला है। एंड दोस्तों अगर स्मार्टफोन इस प्राइस पॉइंट पे इंडिया में लॉन्च हुआ तो क्या आप लोग इस स्मार्टफोन को बाय करना चाहेंगे या फिर नहीं करना चाहेंगे, आप नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। बात करें इस स्मार्टफोन की लॉन्च डेट की तो दोस्तों ओप्पो ने ऑफिशियली कंफर्म कर दिया कि स्मार्टफोन 18 जुलाई को इंडिया में लॉन्च होगा। जी हाँ दोस्तों, यही थी कुछ बातें जो मैं आपको OPPO Reno 8 स्मार्टफोन के बारे में बताना चाहता था। आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।